हाई अवरीवन, वन्स अगेन वेलकम बैक तो माई यूटूब चैनल, माई नेम इस भाफनाबिस्ट और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ बुक रिव्यू, तो आज हम डिसकस करेंगे बुक रिव्यू, इसके बाद मैं कोशिश करूँगी कि मैं आप लोग के लिए मोवी रिव्यू की वीडियो भी लेकर आ जाओं, ठीक है, तो यह कोशन एक्जाम में पूछ जाता है इंग्लिश फ्लुएंसी का, और वैसे भी कई आज की वाली वीडियो आप सभी के लिए बहुत जादा है, मैं आपको बता दूंगी कि आपको बुक रिव्यू कैसे करना चाहिए, तो प्लीज आप वीडियो को लाइक कर लेना, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, कोई भी डाउट है, इंस्टेग्राम का लिंक मेरा, आपको मिल जाएकर डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से ले सकते हैं, ठीक है, तो हम शुरू करते हैं, बुक रिव्यू, तो दिको बुक रिव्यू क्या होता है, बुक रिव्यू मतलब, आपने कोई से भी बुक लिये, ठीक है, अब मानों एक्जाम में आपको कोशन दिय हो, उसका प्रिव्यू लिख सकते हैं, ठीक है, चुकि अगर वो किसी एक स्पैसेफिक बुक का नेम दे देंगे, तो जरूर तो नहीं कि आपने वो बुक पड़ी ही हो, ठीक है, चुकि वर्ल्ड में इतनी सारी बुक्स हैं, तो ऐसा तो नहीं कि आपने सारी बुक्स ही सबस्दा देंगा, तो सबस्सां references के उपर था इसलिए मैंने इसं नेम लिख आ, मुझे यसका assignment मिला था, मने आसे लिख वहाँ है, आपको जह लिखना है मैं आपको हहां से बताती हू meanings आपको लिखना यहां से एलिक हैं अब ध्यहां से सुनना हर एक चीज, इंट्रोडक्शन लिखो के पहले ऐसी आपकी हेडिंग होनी चीए पहली इंट्रोडक्शन ऐसे लिख देना बोल्ड करके अच्छे से फिर यहाँ पर इंट्रोडक्शन में आपका जो भी बुक है जिस भी बुक का रिव्यू करने वाले हो उसके बारे में लिखना टाइटल मतलब की बुक का क्या नाम है तो मेरी बुक का नाम था अनिलेशन ऑफ बुक कास्ट तो मैंने अनिलेशन ऑफ कास्ट जो की बी आर अमबेटकर की बुक है मैंने उसका रिव्यू किया था आप जिस भी बुक का रिव्यू कर रहे हों, आप उसका नेम लिखेंगे, ठीक है, होगे टाइटल, फिर ओथर, कि वो बुक किसने लिखी है, आपको, जो भी आप बुक को रेडी करके जाएं, आप उसका टाइटल और उसका ओथर, अच्छे से याद कर ले, प्लस, वो कब प पॉब्लिकेशन इयर, और जेनर, यानि कि वो स्पीच थी, ये ऐसे था बुक में, ये बैयोग्राफी थी, ये ओटो बैयोग्राफी थी, क्या था, आपको वो लिखना है, ठीक है, I hope आपको समझ में आ गया होगा, तो जो भी आप बुक प्रिपेर करके जा रहे हो, बुक आपको इंट्रुडक्शन, आपको इंट्रुडक्शन में आपको एट्रोटल 5 चीज को मेंशन करना है, बुक रिव्यू में, अब नीचे है, About Author, इसके author है, B.R.Ambitkar, तो मैंने इसमें लिखा आपको, About B.R.Ambitkar, तो मैंने इसमें B.R.Ambitkar के बारे में कुछ बाते हैं, आपका जो भी author होगा आप उसके बारे में लिखेंगे तो इसको आप कम से कम one page का लिख सकते हैं इसको one page का लिख सकते हैं कि जो आपका author and उनके बारे मेंปटे पुछब बाते वनका एंड गॅन जरम कब हुआ था जो बाते having life..rela safety ठीक है क्या क्या उनकी achievements है यह सब चीजे फिर आपको लिखना होता है summary of book ठीक है आपको heading का लिखनी है summary of book फिर यहां पर आपको आपकी जो भी book है मेरी book थी annulation of caste तो मैंने उस book के summary लिख दिया क्योंकि book तो काफी बड़ी होती है तो आप पूरी book तो नहीं लिखोगे ना आपको summary लिखनी है तो मैंने summary लिख दिये वह summary आपका two page में आ सकता है ठीक है और जो important element को underline भी कर रहा है ताकि examiner को यह लिखे कि आपने book अच्छे से पढ़ी है ठीक है तो इस summary थी इस book की two page में आराम से आ जाएंगे आपकी फिर है analysis of book फिर आपको book के analysis करना है ठीक है कि इस book में क्या क्या बाते कहीं गई है और क्या वो बाते सहीं है ठीक है क्या वो बाते relevant है आपको इस book का एक तक से analysis करना है ठीक है तो आप इसका analysis करेंगे यह भी आपका डेर से दो पेज में आ जाना चाहिए इस में आप अपने view भी लिख सकते है analysis में कि आप क्या सोचते हैं इस book के बारे में या फिर इस book में यह चीज गलत है इस चीज से आप agree नहीं करते हैं analysis में जो भी चीज आप observe कर रहे हैं जो भी आपका analysis बनता है इस book के लिए आप वो लिख सकते हैं सारी चीजे ओके यह लिख लेना आप यह थोड़ सा बड़ा analysis फिर आगया conclusion most important आपको last में conclusion देना है first क्या था introduction second क्या था about the author and third क्या था summary of the book and fourth क्या था analysis of book and fifth is conclusion तो book review में आपको 5 steps learn करने हैं मैं आपको बता दिया है ओके इसको आप note-down कर लीजिए आपको इसी format में यह step है आपके format है यह अगर आपको मैंने बोला कि introduction पहले आएगा उसके बाद about the author आएगा तो आपको वही वाला sequence follow करना है ऐसा नहीं कि आप about the author पहले लिखके आ रहे हैं फिर आप उसके introduction लिख रहे हैं फिर conclusion लिख देरें नहीं यह sequence है sequence wise ही आप लोग का follow होना चाहिए फिर last में conclusion है तो conclusion में आप लिख सकते हैं कि मतलब जो भी इस book के पढ़ने के बद आपने conclude किया है आप उसको लिख सकते हैं और conclusion ज्यादा बड़ा ना हो तब भी चलेगा मतलब हाफ पेस से ज्यादा लिख सकते हो ठीक है तो यही था बस book review अब अगर आपके exam में आता है तो I hope आप अच्छे से लिख आ जाएंगे ठीक है लेकिन फिर भी कोई doubt है तो आप पोच लेना comment section में प्लीज आप इस video को जादा से जादा शेयर करें अपने friends के साथ ओके इस video में सरफ इतना ही अब मिलेंगे अपनी next video में तब तक के लिए check care bye bye